इस क्वेश्चन में कह रहा है अगेन ए बी सी की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे करेंगे? देखिए ए को बी से मल्टीप्लाई करें तो बी ही आना चाहिए, और ए बी को बी ए से मल्टीप्लाई करके B plus one into C B आना चाहिए, तो कैसे आएगा? अब इस क्वेश्चन को देखिए, अगर हम इस ए को बी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो बी ही आ रहा है, राइट। तो अगर आप देखिए यहाँ पे ए को अगर बी से मल्टीप्लाई करें तो बी ही आ रहा है, राइट। तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ऐसे भी निकाल सकते हैं। बी को अप, इस बी को अपनी जगह रखा और ये मल्टीप्लाई में था, इधर आके इक्वल टू के दूसरी साइड जाके डिवाइड का हो जाता है, ये हम ऑलरेडी सीख चुके हैं। और बी से बी कैंसिल हो जाएगा तो हमें पता चल गया वन। तो ए की वैल्यू कितनी रख सकते हैं, वन रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक भी डिजिट नहीं दे रखी थी तो उस केस में ये चीज़ करते हैं, राइट। तो अब ए की जगह हम वन रखेंगे, तो वन, ए की जगह वन और वन यहाँ रख दिया, मल्टीप्लाई। अब बी की जगह क्या रखेंगे, अब अगर आप देखेंगे ए बी के इक्वल टू नहीं हो सकता है, तो दैट मीन्स वन के इक्वल नहीं हो सकता, तो बी की वैल्यू टू रख के देखते हैं। तो अगर मैंने यहाँ पे बी की वैल्यू फॉर एग्जाम्पल टू रख के देखी, यहाँ पे दोनों तरफ टू रख के देखी, तो देखिए वन टू ज़ा टू आ गया, वन वन ज़ा वन आ गया, सिंपली मल्टीप्लाई कर रही हूँ, फोर टू टू ज़ा फोर आ गया एंड टू वन ज़ा टू आ गया, तो ये कितना आ गया टू फाइव एंड टू, ये आ रहा है। अब अगर यहाँ देखेंगे तो b प्लस वन, मतलब b अगर हमने टू रखा तो टू प्लस वन थ्री आना चाहिए, तो यहाँ पे तो टू आ रहा है, तो इसका मतलब b की जगह टू नहीं रख सकते, राइट। तो अब हम नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, b की जगह थ्री रख के देखते हैं। तो अब b की जगह हम थ्री रख रहे हैं, तो यहाँ पे b की जगह जहाँ जहाँ b था वहाँ थ्री रखा। अब फिर से मल्टीप्लाई करके देखेंगे कि ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है। C के बाद, C से पहले वाली वैल्यू थ्री प्लस वन मतलब फोर आनी चाहिए, राइट। तो वन थ्री ज़ा थ्री, वन वन ज़ा वन, मल्टीप्लाई थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये कितना आ गया three, nine plus one ten, carry one and four. अब देखिए यहाँ पे थ्री प्लस वन, बी क्योंकि थ्री था और बी प्लस वन कह रहा है तो फोर आना चाहिए, तो यहाँ पे फोर ही आ रहा है। तो यस, हम केस क्या रख सकते हैं बी की जगह, ए आ गया हमारा वन, बी आ गया हमारा थ्री और सी आ गया हमारा ये वाली वैल्यू, ये वाली जो कितनी है ज़ीरो है। फिर से बता रही हूँ, ये जो फोर बना है ये कैसे बना है, ये b plus one that is थ्री प्लस वन करके बनाए फोर, यही कह रहा था बी प्लस वन, इसलिए थ्री प्लस वन फोर आया है, इसलिए ये आंसर की बी की वैल्यू हम थ्री रखी है, ये करेक्ट है, right. Let's do next question now.